हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है सोशियो नोट चैनल पर। आज हम पढ़ने वाले हैं August Comte से संबंधित कुछ प्रमुख तथ्य। August Comte ने ही सर्वप्रथम समाजशास्त्र को सामाजिक भौतिकी के नाम से पुकारा था। इसके बाद पर समाजशास्त्र का पिता August Comte को माना जाता है। समाजशास्त्र के प्रत्यक्षवादी और प्रत्यक्षवाद के जन्मदाता भी August Comte को माना जाता है। सामाजिक विज्ञान की आधारशिला August Comte के द्वारा रखी गई। समाजशास्त्र को सर्वप्रथम सामाजिक भौतिकी का नाम August Comte द्वारा दिया गया। समाजों के एक पदानुक्रम का निर्माण किया August Comte ने, जिसकी शुरुआत उन्होंने गणित शास्त्र से की। समाजशास्त्र के मूलभूत नियमों के खोज के लिए आनुभविक विधियों का सर्वप्रथम प्रयोग August Comte ने किया। समाजशास्त्र को सामाजिक विज्ञानों की महारानी कहकर संबोधित August Comte ने किया। August Comte का सामाजिक विज्ञानों का प्रमुख योगदान था मानव प्रगति के नियम, जो ज्ञान के विकास पर आधारित था। मानवीय बौद्धिक विकास की तीन सैद्धांतिक स्तरों को उन्होंने बतलाया है, जिसमें एक धर्मशास्त्रीय है, काल्पनिक थियोलॉजिकल, दूसरा तत्वमीमांसीय अमूर्त मेटाफिलॉजिकल, तीसरा प्रत्यक्षवाद या वैज्ञानिक पोस्ट पॉजिटिविस्ट। काम्टे ने त्रिस्तरीय प्रगति का नियम समाज के विकास दृष्टिकोण का समर्थन किया। काम्टे के अनुसार समाज एक सावयव का एक ही रूप है। समाज के सभी विषयों को दो प्रमुख भागों में बांटा जाता है। August Comte ने सामाजिक भौतिकी और सामाजिक सामाजिक स्थैतिकी और सामाजिक गतिकी दो भागों में समाजशास्त्र को बांटा है। सामाजिक स्थैतिकी समाज के विभिन्न भागों की परस्पर क्रिया और प्रक्रिया की खोज से संबंधित है, जबकि सामाजिक गतिकी समाज रूपी जीव के परिवर्तन की प्रक्रियाओं और स्वरूपों के अध्ययन पर केंद्रित किया गया है। August Comte की प्रमुख पुस्तक the course of positivist philosophy 1830 और अठारह से अठारह सौ बयालीस, discourse of the positivist spirit उन्नीस सौ चवालीस, रिलीजन ऑफ ह्यूमैनिटी, ये तीन प्रमुख पुस्तकें हैं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।